जय हिंद दोस्तों। देखिए डीआरडीओ में टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएशन पास वाले सभी विद्यार्थियों के लिए एक नई वैकेंसी निकल के आ चुकी है। टोटल एक हज़ार इकसठ सीट है दोस्तों और ये सरकारी वैकेंसी है। डीआरडीओ आप सभी जानते हैं, defence research and development organisation, जो कि भारत सरकार के रक्षा विभाग के अंतर्गत आता है। तो आपको इस वैकेंसी को जरूर भरना चाहिए। इस पे टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल का वैकेंसी होने वाला है। तो आप सभी विद्यार्थी वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हम पूरी बात समझा सकें और आप अपनी अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से एक फॉर्म, दो फॉर्म या तीन फॉर्म भी भर सकते हैं। ध्यान दीजिए, सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों पोस्ट। पोस्ट कितना है? एक हजार इकसठ। टोटल एक हजार इकसठ सीट के लिए दोस्तों वैकेंसी निकला। इसके बाद यदि अप्लाई डेट की बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा सात ग्यारह से इसका ऑनलाइन चालू होगा, चलेगा सात बारह दो हजार बाईस तक, यानी सात नवंबर से सात दिसंबर दो हजार बाईस तक फॉर्म भराएगा, भर दीजिएगा। उम्र सीमा की बात करेंगे, एज लिमिट कितना होना चाहिए, तो देखिए सात बारह दो हजार बाईस से आपका एज काउंट होगा, ठीक है। सात बारह दो हजार बाईस से आपका एज गिनेगा। मिनिमम आपका एज होना चाहिए 18 साल और मैक्सिमम एज होना चाहिए 32 साल और 27 साल। कुछ कुछ पोस्ट में 27 साल मैक्सिमम मांगा है और कुछ कुछ पोस्ट में 32 साल मैक्सिमम एज होना चाहिए। यहां तक क्लियर है दोस्तों। इसके बाद कैटेगरी वाइज यहां पर वैकेंसी देख सकते हैं, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी। जनरल वालों की यदि बात की जाए तो छह सौ उनासी सीट है जनरल कैंडिडेट का, ठीक है। ओबीसी का 204 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस का सड़सठ सीट है, एससी की बात करें तो इकहत्तर सीट है, ठीक है, और एसटी वालों का 40 सीट है। सबको यदि मिला देंगे तो टोटल एक हजार इकसठ पोस्ट यहां पर हो रहा है, ठीक है। फी का बात करेंगे दोस्तों, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस इनको मात्र एक सौ रुपया पेमेंट करना होगा ऑनलाइन। बाकी अदर किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको इस पे पेमेंट नहीं लगेगा। महिलाओं का भी कुछ भी पैसा इस पे नहीं लगेगा। समझ में आ गया? चलिए दोस्तों, अब यहां पर देख सकते हैं कि बहुत सारे पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है। टोटल 11 प्रकार का इस पे सीट है, ठीक है। तो यहां पर देख सकते हैं फायरमैन का वैकेंसी है और भी बहुत तरह का 11 प्रकार का सीट है। सबका अभी एक एक करके क्वालिफिकेशन हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। इसके बाद इसका फिजिकल टेस्ट में क्या क्या होगा ये भी बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, पहला जो पोस्ट है ये है फायरमैन। फायरमैन तो आप लोग समझते ही हैं, जिसका काम होता है आग बुझाना। तो इस पे टोटल छियासी सीट है, ठीक है। छियासी वैकेंसी के लिए फायरमैन का पोस्ट निकाला गया है। अब बात करें इस पे क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो इस पे चाहिए केवल और केवल टेंथ पास। सारा का नीचे हम क्वालिफिकेशन आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन में। तो इस पे फायरमैन पोस्ट के लिए केवल दसवीं पास चाहिए, परसेंटेज का कुछ भी डिमांड नहीं है, किसी भी बोर्ड से आपने पास किया, टेंथ पास है तो आप भर सकते हैं फायरमैन के लिए। इस पे छियासी सीट है। अगला जो वैकेंसी है दोस्तों ये है एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट ए इंग्लिश टाइपिंग का, और इसी पोस्ट के लिए हिंदी टाइपिंग के लिए भी वैकेंसी है। तो इंग्लिश टाइपिंग वाला के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, तो इस पे टोटल 250 सीट है, 250 वैकेंसी है दोस्तों। इस पे अब क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो देखिए इस पे चाहिए टेन प्लस टू आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, प्लस में आपको इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट का टाइपिंग आपको करना पड़ेगा, ठीक है। इस पे इंग्लिश का भी पोस्ट है, हिंदी टाइपिंग के लिए भी पोस्ट है, दोनों में टेन प्लस टू चाहिए। इस पे इंग्लिश में टाइपिंग करना पड़ेगा 35 वर्ड पर मिनट, और इस पे हिंदी में टाइपिंग करना पड़ेगा 30 वर्ड पर मिनट। इस पे 12 वैकेंसी है और इस पे 250 वैकेंसी है। समझ में आ गया। पोस्ट का नाम हो गया एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट। हिंदी का भी सीट है, इंग्लिश का भी सीट है, आप जिसका भी टाइपिंग जानते हैं वो वाला पोस्ट आप अप्लाई कर दीजिएगा। समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों 4 नंबर, यह है स्टोर असिस्टेंट। स्टोर असिस्टेंट जो है ये भी हिंदी टाइपिंग के लिए भी है और इंग्लिश टाइपिंग के लिए भी है। तो यदि स्टोर असिस्टेंट हिंदी वाला देखेंगे तो इस पे 134 वैकेंसी है, और यदि स्टोर असिस्टेंट इंग्लिश वाला देखेंगे तो इस पे 4 वैकेंसी है, ठीक है। तो स्टोर असिस्टेंट में आपका सेम क्वालिफिकेशन मांगा गया है, टेन प्लस टू आपका होना चाहिए। तो टेन प्लस टू आपका होना चाहिए, यानी इंटरमीडिएट पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। प्लस में आपको यदि हिंदी वाला भरना है तो आपको टाइपिंग करना होगा 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से, और यदि आप इंग्लिश वाला भरिएगा तो 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से इंग्लिश में आपको टाइपिंग करना पड़ेगा। समझ में आ गया। देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट हिंदी इंग्लिश और स्टोर असिस्टेंट हिंदी इंग्लिश दोनों बता दिए। देखिए दोस्तों अब बात करेंगे नेक्स्ट वैकेंसी की, जो कि निकाला गया है स्टेनोग्राफर के लिए, ठीक है। स्टेनोग्राफर ग्रेड 1 और स्टेनोग्राफर ग्रेड 2। देखिए ग्रेड 1 में ग्रेजुएशन मांगा है 215 वैकेंसी है, और ग्रेड 2 में ट्वेल्थ मांगा है 123 वैकेंसी है, ठीक है। यदि ग्रेड 1 की क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस पे आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए, यानी आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में। प्लस में आपका इस पे 10 मिनट का डिक्टेशन देना होगा 100 वर्ड पर मिनट का, और ट्रांसक्रिप्शन आपका 40 मिनट का होगा, ठीक है, जो भी स्टेनोग्राफर का टेस्ट होता है। और यदि आप ग्रेड 2 के लिए अप्लाई कीजिएगा तो आपका इस पे टेंथ प्लस टू यानी इंटरमीडिएट होना चाहिए, प्लस में 10 मिनट का आपका वही डिक्टेशन होगा 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से, और 50 मिनट का आपको स्टेनो टेस्ट इस पे देना पड़ेगा। समझ में आ गया। अंतर दोनों में सिर्फ यही है कि ग्रेड 1 में ग्रेजुएशन, ग्रेड 2 में आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, जो कि है vehicle operator. Vehicle operator A, इस पे 145 सीट है। व्हीकल ऑपरेटर के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, क्लास टेंथ पास आपका होना चाहिए, प्लस में आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और 3 साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आप व्हीकल ऑपरेटर के लिए भरते हैं तो आपका टेंथ पास मांगा है, ड्राइविंग लाइसेंस मांगा है और 3 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। इसके बाद 9 नंबर देखेंगे fire engine driver. Fire engine driver में 18 सीट है दोस्तों। इस पे आपका चाहिए क्लास टेंथ सर्टिफिकेट, प्लस में आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, कोई एक्सपीरियंस इस पे नहीं मांगा गया है। टेंथ प्लस ड्राइविंग लाइसेंस यदि आप फायर इंजन ड्राइवर के लिए भरेंगे तो।
इसके बाद अगली वैकेंसी है JTO, junior translator officer. Junior translator officer, इस पे आपका 33 सीट है। टोटल कितना सीट है? 33 सीट है दोस्तों। इस पे आपका क्या चाहिए, यहां पर आप स्क्रीन में देख सकते हैं, इस पे आपका मास्टर डिग्री चाहिए हिंदी या इंग्लिश में, तो आपका इस पे मास्टर डिग्री होना चाहिए हिंदी या फिर इंग्लिश में। समझ में आ गया? तो ये हो गया दोस्तों जेटीओ। इसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी है सिक्योरिटी असिस्टेंट, इस पे टोटल 41 सीट है, 41 वैकेंसी है, निकाला गया है सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए। इस पे दोस्तों आप लोगों का क्वालिफिकेशन चाहिए 10+2, यानी इंटरमीडिएट आपका होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट में है चलेगा। तो आपके हिसाब से जो भी क्वालिफिकेशन आप पर सूट कर रहा है, आप जिस भी क्वालिफिकेशन को रखते हैं आप उस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। समझ में आ गया? यदि आपके पास कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप फायरमैन के लिए भरिए, छियासी सीट है, और टेन प्लस टू यदि आप टाइपिंग जानते हैं तो इस सब पोस्ट के लिए भर सकते हो, स्टेनो जानते हो तो इस सब पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसीज इस पे निकाली गई है, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस किन किन स्टेप से आपको होकर के गुजरना होगा। तो सबसे पहला है रिटन टेस्ट, आपका लिखित परीक्षा होगा जो कि कंप्यूटर में होगा, सीबीटी टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। स्किल टेस्ट मतलब वही कंप्यूटर में टाइपिंग वगैरह, इसको कहेंगे स्किल टेस्ट। इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, इसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, ठीक है। फिजिकल एलिजिबिलिटी की बात करेंगे कि इस पे क्या क्या चाहिए, हाइट, चेस्ट वगैरह की रनिंग कितना होगा, तो इसको चलिए दोस्तों मोबाइल स्क्रीन में बता देते हैं आपको।
देखिए दोस्तों, ये डीआरडीओ का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इस पे फिजिकल के बारे में सारा चीज़ दिया हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे हाइट। हाइट विदाउट शूज़, बिना जूता पहने आपका हाइट मेजर किया जाएगा। मेल का जो हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम, और फीमेल का हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका होना चाहिए, ठीक है। और यदि छाती की बात करें दोस्तों तो इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए अनएक्सपेंडेड, यानी बिना फुलाए हुए इक्यासी सेंटीमीटर आपका चेस्ट इस पे मांगा गया है, फीमेल का not applied. समझ में आ गया? देखिए दोस्तों, चेस्ट एक्सपेंशन की बात करें तो पाँच सेंटीमीटर आप फुला सकते हैं। और वजन की बात करें, आपका वेट कितना होना चाहिए, तो पुरुषों का 50 केजी मिनिमम वजन होना चाहिए और महिलाओं का 45 केजी मिनिमम वजन आपका इस पे मांगा गया है, ठीक है। देखिए दोस्तों, अब बात करेंगे रनिंग कितना होगा, तो running a distance of 1600 metre in seven minute, यानी 1600 मीटर आपको सात मिनट में दौड़ना पड़ेगा। Carrying a weight of 63.5 kg to a distance of 183 meter within 96 second, only for fireman post. Fireman post के लिए यदि आप फॉर्म भरिएगा दोस्तों, देख लीजिए, तो आपको क्या है कि तिरसठ किलो का वजन लेकर के छियानवे सेकेंड में एक सौ तिरासी मीटर आपको क्या करना होगा, उसको ले जाना होगा। समझ में आ गया? इसके बाद three metre vertical rope climbing, यानी तीन मीटर का रस्सी में आपको ऊपर चढ़ना पड़ेगा, या आपका तीन मीटर रस्सी में ऊपर चढ़ना होगा।
20 आपको सीट्स अप करना होगा। Clearing 2.7 metre wide ditch, मतलब गड्ढा रहेगा 2.7 मीटर का, उसको आपको कूदना पड़ेगा, जिसके लिए आपको तीन चांस दिया जाएगा, समझो, जिसको लॉन्ग जंप भी आप कह सकते हैं। महिलाओं की बात करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, running a distance of 800 metre, पाँच मिनट में आपको दौड़ना है। और फायरमैन वाला पोस्ट के लिए इतना ही वजन है जितना पुरुषों को लेना है, और आपको टाइम मिलेगा 96 सेकंड, 183 मीटर आपको ले जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद 2.5 मीटर का वर्टिकल रोप यानी रस्सी रहेगा, उस पर भी इनको भी चढ़ना पड़ेगा और 15 सीट्स आप इनको मारना है और 2 मीटर का आपका क्या है लॉन्ग जंप इस पर करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको तीन चांस दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों फिजिकल में बस इतना ही मांगा गया है, जो मेनली था वो हम बता दिए। अब बात करेंगे इसका एग्जाम का दोस्तों, इस यहाँ पर इसका एग्जाम पैटर्न आप देख सकते हैं। सीबीटी प्रोविजनल सिलेक्शन वन, इस पे आपका पोस्ट कोड दिया है कि किस किस पोस्ट में कौन सा एग्जाम आपका होगा। 40 क्वेश्चन ऑन जनरल हिंदी और 40 question on general English. Maximum marks रहेगा 80 और ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम 60 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर 75 क्वेश्चन जो आपका रहेगा क्वांटिटिव एप्टीट्यूड यानी मैथमेटिक्स से, रीजनिंग से और जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश यानी जीके जीएस और इंग्लिश से आपका क्वेश्चन रहेगा। तो इन सारे से क्वेश्चन मिला कर रहेगा 75 क्वेश्चन, 75 मार्क्स, टाइम मिलेगा 60 मिनट। इसके बाद जो स्किल टेस्ट होगा दोस्तों, स्किल टेस्ट में क्या क्या होगा यहाँ पर ध्यान दीजिए। ऑल पोस्ट एक्सेप्ट इतना, यानी इस पोस्ट कोड को छोड़ करके सारे पोस्ट में आपका ये स्किल टेस्ट वगैरह होगा। क्या लिखा है दोस्तों कि it is also mandatory for short listed candidate to pass the prescribe skill या physical fitness and capability test as per the norms, यानी पास करना ही पड़ेगा। इसके बाद डिस्क्रिप्टिव की बात करेंगे, यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा देखिए, पोस्ट कोड इतना, इसके लिए आपको डिस्क्रिप्टिव होगा, ट्रांसलेशन और ऐसे आपसे पूछा जाएगा। 200 मार्क्स का आपका होगा ट्रांसलेशन और ऐसे, टाइम मिलेगा 120 मिनट, ठीक है दोस्तों। तो ये था रिटर्न का सिलेबस और ऊपर जो फिजिकल था हमने सारा चीज़ आप लोगों को बता दिया।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, आपको हम फिजिकल एलिजिबिलिटी भी बता दिए और आपका रिटर्न एलिजिबिलिटी भी बता दिए और रिटर्न टेस्ट का सिलेबस भी बता दिए। तो यदि आप जरा सा भी इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप इसका फॉर्म आसानी से भर सकते हो और किसी भी प्रकार की कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।